हेलो एवरिबड़ी वेलकम बैक टू मैं चैनल में एकता आपका मेरे चैनल एकता क्रिएशन में बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आपके साथ एक फैबरिक फ्लावर हेयर एसेसरी का मेकिंग शेयर करने वाली हूँ जिसके लिए मैंने लिया है यह रेड कलर का सैटन रिब मोतियाँ ये वाय्ट कलर की गोल्ड़न कलर की और यह रेखिये , वायक्कलर की मोतियाँ और िरांसपैररंट वाली से सैटन बन लिया, यह बक्रम से खट lease अक तो यह मैनने कुछ गोल्डन कलर की मोतिया है इन हेयर एसेसरी में लगाने के लिए हमको ásकुत हम-पर और ये मैंने golden color का lace लिया है ये 15 inches length का है इससे मैं flower बनाऊंगी rose flower तो ये देखिए इस तरह से मैं इसको पहले triangle shape में fold करके stitch कर लूँगी और इसके बाद मैं इसको roll करूँगी और stitch करते जाऊंगी तो ऐसे मैं इसको roll करूँगी one time, two times और इस पर stitch लगा लूँगी अब मैं इस ribbon को पीछे की तरफ fold करूँगी ऐसे और इसको roll करूँगी तो हमको इसको इस तरह से fold करते जाना है roll करते जाना है और stitch करते जाना है तो ये देखिए इस तरह से मैं इसे fold कर रही हूँ फिर roll कर रही हूँ तो इस गोल्डन दिवन को पहले पीछे की तरफ फोल्ड करना है फिर रोल करना है उसके बाद सुई धागे से इसको सिक्योर कर लेना है तो इस प्रोसेस को रिपीट करते जाना है यह देखिए इस तरह से और हम इसको साथ ही साथ थोड़ा सिक्योर भी करते जाएंगे सुई धागे से जिससे यह स्लिप ना हो और इस तरह से हमारा यह गोल्डन कलर का रोस फ्लावर बन का रेडी हो जाएगा इसके एंड तक हमको सेम प्रोसेस रिपीट करना है और यह बहुत ही सुन्दर फ्लावर बन का रेडी होगा यह देखिए अब इसको सुई धागे की हेल्प से अच्छे से सिक्यूर कर लेना है हमें तो देखिए इस तरह से हमारा गोल्डन फ्लावर बन कर रेडी हो गया रहे हमको सेटेन रिबन की भी फ्लावर बना कर रेडी कर लेरा है Saturn ribbon की length होगी 12 inches और इस तरह के हमको 20 pieces बना कर ready करना है और ये green color का हमको pattern cut करने है 7 और इसको 7 red color के flower के पीछे stitch कर देना है उसके बाद हम ये yellow color का fabric लेंगे और इसके 1 inch के strips cut कर लेंगे ये दिखिए इस तरह के strips हम cut कर लेंगे और उसके बाद इस पर 1 cm का margin चोड़ते हुए इस तरह के बारी cuts लगा लेंगे और इस तरह से इन strips को ready कर लेंगे तो ये दिखिए अब हम एक पुक्रम लेंगे जिसका हम एक circle cut करेंगे 3 इंच diameter का और उसके चार तरफ हम इस strip को yellow color की जो हमने net fabric से cut किया है strip को gather करते हुए stitch कर लेंगे तो ये देखिए इस तरह से हम इसको इस पर stitch करते जाएंगे और इसके चार तरफ इसको stitch कर लेंगे और इसके बीच में हम ये golden color का flower लगाएंगे फिर हम जो हमने seven flowers इसके पीछे हमने green color का ये pattern लगाया है stitch किया है उसको हम इसके चार तरफ रखकर stitch कर लेंगे तो ये दिखिए हमने इसको स्विधागे की help से stitch कर लिया है और इसके नीचे हम three red color के ये flowers लगा देंगे लेटकन की तरह तो इसमें हमने मोतिया लगा कर इसको hang कर दिया है यहाँ पे लेटकन की तरह और ये मोतियों के साथ हमने कुछ flowers की sequence लगाते हुए ये दो chain बना ली हैं दोनों तरफ double layer की और उस पे hooks लगा दिया है इस तरह से तो ये हमारा hair accessory बनका ready हो गया है तो दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को like कीजिए, subscribe कीजिए, comment कीजिए, share कीजिए और thank you दोस्तों for watching